हे एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope सब ठीक हो गए, सब बहुत अच्छे होंगे। एक मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था स्मिटन हॉल, तो उसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि आप लोग चाहते हो मैं किस तरीके से रेडी हुई हूँ तो शेयर करूँगी। तो मेरे पास कुछ वीडियो के क्लिप्स थे, तो वो मैंने सोचा कि मैं शेयर करना बनता है थोड़ा, क्योंकि कमेंट्स भी आए थे। तो सबसे पहले आप लोग अच्छी तरीके से अपना Skincare रूटीन कर लो, और Skincare रूटीन की वीडियो मैंने बहुत सारी अपलोड कर रखी है अपने चैनल पे, तो आप लोग जाके देख सकते हो। उसके बाद Skincare करने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ टोनिंग मिस्ट, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समर के टाइम पे। और मेरे हैंड पे बहुत न्यू मैंने कलेक्शन लिया है फिर से लिपस्टिक के, तो उसके ही स्वैचेस हैं, तो वो भी मैं जल्द ही शेयर करूँगी। टोनिंग मिस्ट लगाने के बाद आ, मेरा एक क्लिप मिस हो गया जो कि है प्राइमर का। प्राइमर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समर के टाइम पे, नहीं तो आपका मेकअप बहुत अच्छी तरीके से बह जाएगा स्वेटिंग की वजह से। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ फाउंडेशन के लिए एस क्यू के तरफ से, जो कि है शेड नंबर फाइव। और समर के टाइम पे ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, एकदम लाइट वेट ये फाउंडेशन है, वाटर रेजिस्टेंट है और अच्छी तरीके से आपके स्किन के ऊपर ब्लेंड हो जाएगा। तो बहुत अच्छा ये फाउंडेशन है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसका जो शेड है फाइव नंबर, वो मेरे स्किन टोन के साथ बहुत अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाती है। तो ये मैं अपने full face and neck area पे लगा लूँगी। एंड बिल्कुल भी गर्मियों के टाइम पे आप इसी तरीके के फाउंडेशन यूज़ कीजिएगा, और ज़्यादा हैवी कवरेज के फाउंडेशन अगर आप यूज़ करते हो तो आपका स्किन थोड़ा सा स्टिकी दिखने लगता है और थोड़ा स्वेटिंग की वजह से थोड़ा ऑक्सीडाइज़ हो जाता है। तो अगर आप प्रोफेशनल हो तो वो तो अलग बात है, लेकिन अगर मेरी तरह हो तो इस तरीके के फाउंडेशन एंड जो light coverage C C B B D D cream होते हैं वो भी आप यूज़ यूज़ कर सकते हो। मैं अच्छी तरीके से अपने full face and neck area पे लगा लूँगी। समर के टाइम पे थोड़ा सा टैनिंग दिखने लगता है तो आपका स्किन टोन एंड आपका नेक एरिया थोड़ा सा डिफरेंट लगता है, तो इस वजह से हमें हमेशा ही स्किन पे जो फेस पे लगाते हैं वही हमें नेक एरिया पे भी लगाना ज़रूरी रहता है, नहीं तो वो थोड़ा सा डिफरेंट कलर आपको दिखता रहता है। तो अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाए। अगर आपने Skincare अच्छी तरीके से किया है तो ये फाउंडेशन भी आपके स्किन के ऊपर अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ कॉम्पैक्ट, जो कि है एन वाई बे की तरफ से, एंड एस पी एफ फोर्टी इसमें है। एंड कोई भी आप समर के टाइम पे मेनली मैं बोलूँगी कि जिसमें एस पी एफ प्रेजेंट हो वही आप कॉम्पैक्ट यूज़ कीजिएगा, उससे आपके स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो मैं यहाँ पे एन वाई बे का यूज़ कर रही हूँ। अच्छी तरीके से आप यूज़ कर लीजिएगा पूरे फेस पे। एंड लगा लेने लगाने के लिए आप यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर भी यूज़ कर सकते हो, ब्रश भी, एंड कॉम्पैक्ट के साथ जो आता है वो भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ब्यूटी ब्लेंडर बहुत ज़्यादा इजी रहता है, अच्छी तरीके से वो ब्लेंड हो जाता है। और यहाँ पे मैं छोटा वाला यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास बड़ा है तो उसको भी आप छोटे पीसेस में कट करके यूज़ में ला सकते हो। तो मैं अच्छी तरीके से लगा लेने के बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ आई के लिए यहाँ पे मैं ले रही हूँ मेबलिन के तरफ से ये है water proof मस्कारा जो कि बहुत अच्छा मस्कारा में से आता है। एंड मेबलिन का तो आप लोगों ने बहुत सारे रिव्यूज़ देखे ही होंगे, मैंने भी इसकी फुल review देख रखी है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मुझे मेबलिन का जितने आई से रिलेटेड चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसका काजल भी बहुत ज़्यादा बेस्ट है। उसके बाद मैं अपने आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी, क्योंकि मैं आईब्रोज़ नहीं बनाती हूँ तो मुझे थोड़ा सा उसको ठीक करना ज़रूरी रहता है अगर मैं बाहर जाती हूँ तो। तो मैं यहाँ पे ब्राउन शेड ले रही हूँ। आप भी अगर ब्राउन शेड लोगे तो अच्छा सा नेचुरल लुक आपको दिखाई देगा। ब्लैक अगर यूज़ करते हो तो थोड़ा सा वो ड्रामेटिक लुक आपको क्रिएट कर देता है। तो मुझे मेरे हिसाब से, मेरे फेस टोन के हिसाब से मुझे ब्राउन शेड अच्छा लगता है अपने आईब्रोज़ के लिए। तो मैं अच्छी तरीके से ब्रश अप कर लूँगी एंड उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी जो कि है आई के लिए काजल। एंड ये है लैक्मे का, लैक्मे water proof ये काजल है, बिल्कुल भी स्मज नहीं होता है। जब तक आप अपने आइज़ को रब नहीं करोगे तब तक ये बिल्कुल भी स्मज नहीं करेगा ये काजल, जो कि बेस्ट है। And seven to eight hours आपके आइज़ पे अच्छी तरीके से एग्जैक्टली रहेगा, बिल्कुल भी स्मज नहीं करता है। क्योंकि मैं कॉलेज जाती हूँ तो मैं यही यूज़ करती हूँ, बिल्कुल भी स्मज नहीं करता है एट आवर्स के बाद भी। तो मैं लोअर एंड अपर दोनों आईलिड्स पे लगा लूँगी अच्छी तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ अपने ब्लश के लिए जस्ट हर्ब के तरफ से लिप एंड चिक टिंट। ये बहुत अच्छा टिंट है और इसका शेड नंबर है ज़ीरो सिक्स पिंक फॉरएवर इसका नेम है। एंड ये बहुत अच्छा लिप एंड चिक टिंट है, बहुत क्रीमी टेक्सचर आपको मिल जाएगा, अच्छी तरीके से आपके स्किन के ऊपर ब्लेंड हो जाएगा। तो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड टिंट का यही काम होता है कि आप बहुत सारे फॉर्म में इसको यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ब्लश के लिए यही यूज़ कर रही हूँ क्योंकि समर के टाइम पे बहुत अच्छा नेचुरल लुक आपको प्रोवाइड करता है, हेल्दी स्किन दिखता है एंड बिल्कुल भी मैट फिनिश आपको नहीं देगा। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि ये आपको स्मज करेगा, बहुत अच्छी तरीके से आपके स्किन के ऊपर ब्लेंड हो जाती है। तो लिप्स के लिए भी मैं यही लगा रही हूँ, बहुत अच्छा इसका पिगमेंटेशन है, एकदम डार्क टोन में आपको मिल जाएगा पिंक का। उसके बाद मैं अपने आइज़ के लिए भी यही यूज़ कर रही हूँ। अच्छी तरीके से मैं अपने फिंगर के मदद से अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लूँगी अपने आइज़ लिड पे भी। एंड थ्री इन वन ये मुझे यूज़ में आ जाती है, जो कि है lip and cheek tint just herb के तरफ से। इसका आई थिंक प्राइस है सिक्स नाइन्टी सिक्स एंड ये मुझे स्मिटन हॉल में एज ए गिफ्ट मिला था। तो कैसे मैंने ये गिफ्ट पाया था तो आप लोग जाके जल्दी से मेरा स्मिटन हॉल देख सकते हो, वहाँ पे मैंने हर चीज़ आपको डिटेल वाइज बता रखी है। तो उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा सेट करने के लिए यहाँ पे मैं कॉम्पैक्ट लगा लूँगी ताकि मेरा फेस जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें रहती है उसको शेड आउट करने के लिए मैं यहाँ पे कॉम्पैक्ट फिर से लगा लूँगी लास्ट में। इसके बाद ये मेरा फाइनल लुक है एंड आप लोग देख सकते हो बिल्कुल भी एकदम नेचुरल मुझे दिख रहा है, बिल्कुल ज़्यादा नहीं कुछ भी मैंने यूज़ किया है, सिंपल सी चीज़ों के साथ मैंने ये मेकअप किया है। तो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो जाके सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरे चैनल को एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।